Hello everyone, आज हम आपके लिए लेके आए हैं nested if condition, यह if condition से थोड़ा सा complex होता है nested if function होता क्या है, nested if function होता है जिसमें हम एक ही if function के थुरू multiple logical test run कर सके हैं nested if function, यह हमारे पास एक data set है, जिसमें हमारे पास employee name है, region है, sale है and commission है फिलाल के लिए मैं इन दोनों को हटा देता हूँ अब मेरे को यहाँ पर sales पर commission देना है, हर company sales पर commission देती है, लेकिन यहाँ पर उसने क्या क्या है, एक sale range set कर दिया और 77 commission percentage कि अगर मेरा 0 से 500 के बीच में sale होगा, तो 0%, 501 से 1000 के बीच में होगा, तो 10%, 1000 से 1500 के बीच में होगा, तो 20%, 500 से बढ़ा होगा, तो 30%, अब हम इसको लगाना है, हमें इसको if condition का formula यूज करते एक ही बार में, उसको हम nested if कहेंगे, हम क्या करेंगे सबसे पहले, अपना if condition लग value, जो की मेरे इस sale range में set है, कि मेरा अगर 1500 से बढ़ा होगा, तो कितना होगा, 30%, तो मैंने D2 अगर लिखा 1500 से बढ़ा होगा, 1500 से बढ़ा होगा, इसका मैंने logical test दे दिया, अब मेरा result क्या होना चाहिए, true, D2 into में 30%, यह मेरी होगी true value, कि अगर मेरा 1500 से बढ़ा है, तो मेरा percentage कितना होना चाहिए, sale का 30%, ठीक है, अब हम comma लगाएंगे, फिर दुबार safe condition on कर देंगे, इसी को हम कहते है, nested, अगला condition मैंने क्या लगाया, अगर 1500 की बीच में है, अगर 1500 की बीच में है, तो 20%, तो अब हम इसको कैसे लगाएंगे, कि मेरा अगर data जैसे ही 1000 से आगे लगाता है, तो मेरे को कुछ नहीं करना, स्वर सेल का, sales का, sales लेकरना है, डीटू, greater than 1000, और comma का लगाना है, true value का लगानी है, मेरे को 20%, तो किसकी 20%? sales की 20%, ठीक है, अब यहाँ पर एक question होता है, जो I don't know, कि आप सब के मन में आ रहा है कि नहीं हारा, कि मैंने 1000 से 1500 की बीच मे जगा दिया, चलिए ठीक है, कि मैंने हाँ पर 1000 से greater than दिखा दिया, कि जैसी 1000 से greater than 1001 होगा, तो 20% लेगा, लेकिन अगर 1000 से greater than तो 1600 भी हो सकता है मेरा amount, और अगर 1600 amount है, तो मेरे यहाँ पर 20% आना चाहिए, जबकि मेरे 1500 से उपर होते ही 30% है, तो यह मेरा fail नहीं होगा, तो उसका answer है नहीं, क्योंकि 1000 से उपर होते ही 20% है, चलो मालो मैंने 1600 डाल दिया, तो जैसी मैं 1600 डालूँगा, तो मैंने एक already criteria यहाँ पर set कर रखाए, कि अगर D to 1500 से बढ़ा होगा, तो 30% होगा, समझ रहे हो, इसका मतला 1000 से बढ़ा है, 1600 ठीक है, तो अभी तख यहाँ पर 20% हो गया, लेकिन जैसे ही वो इस criteria को compare करेगा, तो मेरा जो 1600 है, वो 1500 ही बढ़ा है, तो यह जो final वाला result होगा 30%, वो इसको ले लेगा, I hope कि अभी आपको समझ आ गया हो, ठीक है, अब हम अगला condition लगाते है, if condition फिट से open किया, sales D to select किया, greater than, कितना करना है अब हमें, 501 से 1000 का criteria जिसमें 10% है, 501 का मतलब होगे, कितने से बढ़ा है, 501, 500 से बढ़ा है, sales का कितना हो गया, आपका 10%, ठीक है, अब आप देखें, मैंने 30% लगा दिया, यहाँ पर 20% वाला criteria लगा दिया, और 10% वाला criteria भी लगा दिया, ठीक है, अब बचता है मेरा 0%, जब भी आखरी criteria बचत लास्ट वाला criteria बचा है, अब मैं क्या करूँगा, ब्रैकेट बन करूँगा, जितने ब्रैकेट ओपन उतने ब्रैकेट बन, तो मेरा 1, 2, 3, तीन ब्रैकेट ओपन है, तो 1, 2, 3, एंटर मार दो, ठीक है, अब यहाँ पर आप इसको ड्रैक कर दो, आपका formula आ गया, अब आप यहाँ percentage भी लगा सकते हो, commission upon में sales, यह आपका आगेट इस तरीके से, अब ही आप क्या करोगे, आप देखोगे हाँ पर, मैं आपको एक एक करकर समझाता हूँ, देखो, मेरा 1000 है, तो मेरा commission कितना है, 100, मतलब कि 10%, 1000 पे कितना है, 10%, ठीक है, अब जैसे कि आपने काता है, मैं अब जैसे कि आपने काता है, मैंने 1500 से बढ़ा किया, तो 30% है, 1000 से बढ़ा किया, तो 20% है, और 1600 जो amount है, वो तो 1500 से बढ़ा है, लेकिन मैंने 1000 से आते ही बढ़ा पर 20% दे रखा है, तो इसमें कौन सा लेगा, इसमें हम चख करेंगे, 1600 करा हमने, तो कितना परसेंट ले लि हो गया, इसी तरीके से मैं इसको 1500 कर दूँगा, तो वो 30% लेगा, लेकिन जैसे मैं इसको 1500 करूँगा, वो इसको 20% लेगा, ठीक है, तो I am hoping कि आप सबको ये session समझाया होगा, अच्छा लगा होगा, तो अगर आप को अच्छा लगा होगा, तो प्लीज लाइक करें, सब्स सब्सक्राइब.